फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं Electric Field Intensity की मेजरमेंट के बारे में। मेजरमेंट से मेरा मतलब है कि ये जो मेजरमेंट होगी वो टेस्ट चार्ज के बारे में नहीं होगी, वो होगी मेन चार्ज या फिर सोर्स चार्ज के बारे में। कहने का मतलब ये है कि Electric Field Intensity का एक फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा है, ई वेक्टर is equal to F vector upon में क्यू वेक्टर, जहां पे एग्जैक्टली हो ये रहा है कि एक बड़ा सा चार्ज है यानी कि क्यू है मान लीजिए, उसके फील्ड के अंदर अगर आप एक छोटा सा टेस्ट चार्ज लेकर के आएंगे तो ये टेस्ट चार्ज जो है, जो फोर्स एक्सपीरियंस करेगा इस बड़े वाले चार्ज की इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से, उसको हम लोग लिखते हैं ई इज इक्वल टू में एफ क्यू, यानी कि the force experienced by a test charge या फिर per unit test charge is known as Electric Field Intensity. अब देखिए, ये तो इसके बारे में बात हो गई, छोटे से चार्ज के बारे में, छोटे से टेस्ट चार्ज के बारे में कि हाँ किसी चार्ज के इन्फ्लुएंस में ये आएगा और फोर्स जो है वो महसूस करेगा। लेकिन मुझे ये बताइए कि इस बड़े वाले चार्ज के बारे में, मतलब ये जो बड़ा वाला चार्ज है जो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहा है, इसके लिए Electric Field Intensity का क्या फॉर्मूला होगा? क्यों? क्योंकि इंपॉर्टेंट तो हमारे लिए यही है ना, क्योंकि इसी में से निकल रही है इलेक्ट्रिक फील्ड्स, ये तो सिर्फ एक्सपीरियंस कर रहा है चार्ज, इसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड का क्या फॉर्मूला हो सकता है? तो उसी के लिए हम लोग आज ये मेजरमेंट करेंगे, उसके लिए एक अलग फॉर्मूला हम लोग निकालने की कोशिश करेंगे इस फॉर्मूले की मदद से। तो यहाँ पर जैसा आप लोग देख सकते हैं कि ये बड़ा सा चार्ज आपके सामने और इस छोटे से चार्ज के ऊपर फोर्स लगा रहा है, तो फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी? फोर्स की जो डायरेक्शन होगी वो होगी इस तरफ, यानी कि चूंकि हमें पता है कि ये पॉजिटिव चार्ज है और टेस्ट चार्ज भी पॉजिटिव है, हम लोगों ने लाइक चार्जेस इसलिए रखे हैं, क्यों? क्योंकि जिससे क्या हो, रिपल्शन हो। अगर हम लोग अनलाइक चार्जेस रख देंगे तो डायपोल बन जाएगा, यानी कि अगर एक पॉजिटिव रख दूंगा एक नेगेटिव रख दूंगा तो डायपोल हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे मैंने पॉजिटिव चार्ज लिया तो फोर्स की जो डायरेक्शन है वो कुछ इस तरफ बाहर की तरफ होगी और उसको हम लोग लिखेंगे एफ स्मॉल क्यू और कैपिटल क्यू। ऐसा क्यों लिखा मैंने? ऐसा इसलिए लिखा क्योंकि स्मॉल क्यू पर जो फोर्स लग रहा है वो कैपिटल क्यू की वजह से लग रहा है, यानी कि on small Q by capital Q, इसलिए मैंने इसको F small Q capital Q लिखा है, राइट। और फोर्स की जो डायरेक्शन होगी वो इस तरीके से लिखेंगे हम लोग आर टू वन का कैप। कैसे कि टू की तरफ वन जो है वो फोर्स लगा रहा है, या फिर, अ, जो स्मॉल क्यू की तरफ कैपिटल क्यू जो है वो फोर्स लगा रहा है, राइट। तो उस फोर्स की वैल्यू आप लोग क्या लिख सकते हैं? फोर्स की वैल्यू आप लिखेंगे F small Q capital Q is equal to में one by four pi epsilon naught. Epsilon naught का मेरा मतलब है कि हम लोगों ने फ्री स्पेस माना है दोनों चार्जेस के बीच में, राइट। और यहाँ पर capital Q small Q upon में आर स्क्वायर, क्योंकि दोनों के बीच के जो डिस्टेंस हम लोगों ने आर माना है, मल्टीप्लाई बाय are to one का कैप या फिर R small Q capital Q, ठीक है, आप लोग लिख सकते हैं इस चीज के लिए। अब ये तो फोर्स है, ये तो ऑब्वियस सी बात है, पहले भी हम लोगों ने यहाँ पर भी निकाला हुआ है, इस फॉर्मूले के अंदर भी फोर्स निकाला हुआ है। अच्छा, यहां से इस पहले वाले फॉर्मूले से अगर आप फोर्स की वैल्यू निकालेंगे तो क्या निकलेगी? फोर्स इज इक्वल्स टू में electric field multiply by test charge, right. तो यहां पर हमारे पास हम लोगों ने क्या किया कि हम लोगों ने एक फोर्स निकाला जो कैपिटल क्यू से लग रहा है स्मॉल क्यू की तरफ, और इस फॉर्मूले से एक और फोर्स निकाला। ये दोनों ही फोर्सेस को हम लोग बराबर रख सकते हैं। क्यों रख सकते हैं? क्योंकि दोनों ही फोर्स बराबर है।
आप चाहे इसको ऐसे देखिए या ऐसे देखें, यहाँ पर हो क्या रहा है कि जो कैपिटल आपका चार्ज है स्मॉल पे फोर्स लगा रहा है ना, तो इसका मतलब ये दोनों चार्जेस इक्वल है या फिर ये दोनों फोर्सेस इक्वल है। तो आप दोनों की वैल्यू को जब बराबर रख देंगे, यानी कि दोनों के राइट हैंड साइड को बराबर रख देंगे, E Q is equal to one by four pi epsilon naught capital Q small Q upon में R square multiply by R two one या फिर R small Q capital Q का कैप लिख सकते हैं। अब यहाँ पर आप लोग क्या करेंगे, स्मॉल क्यू से स्मॉल क्यू जो है वो कैंसिल आउट कर देंगे, यानी कि जो टेस्ट चार्ज है वो कैंसिल आउट हो जाएगा और E is equal to में या फिर E vector is equal to में one by four pi epsilon naught capital Q upon में R square R two one का कैप। अब ये जो फॉर्मूला निकला है और ये जो पहले वाला जो फॉर्मूला है, दोनों में क्या फर्क है? पहले वाला जो फॉर्मूला निकला था वो आपका निकला था टेस्ट चार्ज के टर्म्स के अंदर, यहाँ पे आपको टेस्ट चार्ज नजर आ रहा होगा, और ये जो दूसरा वाला आपको फॉर्मूला मिला है उसके अंदर आप लोग देख सकते हैं कि कैपिटल क्यू आपको नजर आ रहा होगा, राइट। तो इसका मतलब हम लोगों ने ये जो फॉर्मूला निकाला है ये आपके सोर्स चार्ज या फिर मेन चार्ज के टर्म्स में निकाला है। ये दो तरीके हैं। अब हम लोगों ने ऐसा किया क्यों है? देखिए, हम लोगों को अगर Electric Field Intensity का आगे कैलकुलेशन करना है तो जरूरी ये है कि हम लोग ये पता करें कि सोर्स चार्ज के ऊपर से Electric Field Intensity कितनी निकल रही है। भाई हम लोगों ने ये तो बता दिया कि किसी चार्ज के आप इन्फ्लुएंस में कोई दूसरा चार्ज लेके आइए, टेस्ट चार्ज लेके आइए, उसके ऊपर आपको फोर्स देखने को मिलेगा, अच्छी बात है। लेकिन मान लीजिए कि आपका जो चार्ज है, मेन चार्ज है, ये पॉइंट ना रह के अगर बदल जाए, लीनियर हो जाए या फिर प्लेट हो जाए, रिंग बन जाए, मतलब ये तो पॉइंट चार्ज की बात हो रही है। अगर मान लीजिए कि आपका एक प्लेट है, बड़ा सा प्लेट है, उसके ऊपर बहुत सारे चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, मेन चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, तो उसमें से Electric Field Intensity की वैल्यू कैसी निकलेगी, उसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो वहाँ पर ये फॉर्मूला काम आएगा आपको। मेरे कहने का मतलब समझ रहे हैं भाई? यहाँ पर क्या किया, पॉइंट चार्ज रखा, उसमें से इलेक्ट्रिक फील्ड निकली, टेस्ट चार्ज को हम लोग लेकर के आए, उसने फोर्स महसूस किया, ये तो चलो सिंपल सी बात हो गई। लेकिन अगर ये जो आपका मेन चार्ज है ये पॉइंट ना लेके ये कोई लीनियर बन जाए, लाइन बन जाए, या फिर आपका रिंग बन जाए, प्लेट बन जाए, जो कि आप आगे पढ़ेंगे, तब क्या होगा? तब उसमें से जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन निकलेगी, Electric Field Intensity की वैल्यू होगी, तो वो हम लोग कैसे कैलकुलेट करेंगे? इस फॉर्मूले से कैलकुलेट करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो हमें ये फॉर्मूला इसके अंदर यूज करना पड़ सकता है। दैट्स वाई हम लोगों ने इसका मेजरमेंट किया था। तो ये हो जाती है Electric Field Intensity की मेजरमेंट आपके मेन चार्ज के लिए या फिर सोर्स चार्ज के लिए, और ये आपकी जो मेजरमेंट है ये आपकी टेस्ट चार्ज के लिए है। अब अगर हम लोग बात करें इसकी यूनिट के बारे में, तो इस फॉर्मूले से आप आसानी से इसकी यूनिट निकाल सकते हैं Electric Field Intensity की। वो होगी, यहाँ पर आपको ऊपर नजर आ रहा है फोर्स, तो फोर्स की होती है न्यूटन, नीचे आपको नजर आ रहा है चार्ज यानी कि कूलम, यानी कि न्यूटन पर कूलम, राइट। तो इसकी यूनिट होगी न्यूटन पर कूलम। और इसी चीज से आप लोग डायमेंशंस भी निकाल सकते हैं इस चीज की। हमें पता है कि न्यूटन यानी कि फोर्स, फोर्स की जो डायमेंशंस होती है वो क्या होती है, M L T minus two, यानी कि इसके अंदर मास भी है, लेंथ भी है, टाइम भी है, टाइम का भी यूज हो रहा है, राइट। और वहीं आपके कूलम की यानी कि चार्ज की क्या होती है, चार्ज की होगी आपकी ए टी, ठीक है। और आप इसको सॉल्व करेंगे तो यानी इसको ऊपर लेके जाएंगे तो यहाँ पे एम एल टी का जो है वन जो है ऊपर जाएगा तो वो माइनस में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि T minus three A minus one, right. तो ये आपकी हो जाती है डायमेंशन, यानी कि एक इलेक्ट्रिक फील्ड में डायमेंशंस में मास भी दिखाया जाएगा, लेंथ भी होगी, आपका टाइम भी होगा या पर सेकंड इस तरीके से, और ए जो है वो आपका एम्पियर के लिए यानी कि इलेक्ट्रिक करंट के लिए होता है, राइट। क्योंकि जब चार्ज जो है वो मूव करते हैं तो वो करंट बनाते हैं। तो इस तरीके से आपका ये तैयार हो जाता है डायमेंशंस। लास्ट में अगर आप लोग बात करेंगे इसकी डायरेक्शन के बारे में, तो अगर आपके पास एक पॉजिटिव चार्ज पड़ा है क्यू, यानी कि आपका जो मेन चार्ज जो है वो पॉजिटिव है, तो आपकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन जो है वो पॉजिटिव निकलेंगी। मतलब इसके पास अगर आप लोग कोई लाइक चार्ज ले आएंगे यानी कि पॉजिटिव चार्ज ले आएंगे तो इस तरीके से आगे बढ़ेगी तो पॉजिटिव होगी, जुड़ता जाएगा वेक्टर, राइट। वहीं अगर आप लोग इसकी जगह एक नेगेटिव चार्ज लेके आते हैं और फिर टेस्ट चार्ज पॉजिटिव लेके आएंगे तो ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे तो वेक्टर की जो वैल्यू है, लाइन डेंसिटी है, वो कम होगी, which means आपका जो बिल्कुल नेगेटिव डायरेक्शन में जाएगा, दूसरी डायरेक्शन में, रिवर्स डायरेक्शन में, तो वहां पर आप लोग कहेंगे कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो नेगेटिव है। तो यानी कि अगर मेन चार्ज आपका पॉजिटिव है तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपकी पॉजिटिव जाएगी, पॉजिटिव डायरेक्शन में जाएगी, और अगर आपका नेगेटिव है मेन चार्ज तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो नेगेटिव डायरेक्शन के अंदर जाएगी। तो इस तरीके से आपका ये जो मेजरमेंट है ये पूरा हो जाता है आपके मेन चार्ज के लिए। इससे पहले हम लोगों ने पढ़ा था टेस्ट चार्ज के लिए। I hope आपको समझ में आया होगा। देखिए उतना बड़ा या फिर उतना हार्ड कंसेप्ट नहीं है ये, लेकिन ये आपको याद रखना इसलिए ज़रूरी है ये फॉर्मूला, क्योंकि आपका जो मेन सोर्स है, मेन चार्ज है, वो हमेशा एक जैसा नहीं रहेगा, पॉइंट नहीं रहेगा। आप लोग आगे चल के क्या करेंगे, दो प्लेट्स के बीच में पढ़ेंगे इस चीज़ को, तो दो प्लेट्स जो मिलकर के जब आप मान लीजिए एक प्लेट के ऊपर डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं चार्ज को, तो डिस्ट्रीब्यूशन के बाद उसमें जो इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर निकलेगी वो इस तरीके से नहीं निकलेगी, उसके निकलने का तरीका कुछ और होगा, राइट। हालांकि मैं आपको बता दूं इससे कैपेसिटर बनता है, जब दो प्लेट्स की आप लोग बात करते हैं तो कैपेसिटर बनता है वहां पे। इसी तरीके से आप चार्ज को बदलेंगे, कभी रिंग लेके आएंगे तो फिर कुछ और बनेगा, मतलब इससे तरह तरह के आपके इंस्ट्रूमेंट्स बनेंगे। तो उसके लिए जरूरी है कि आप अपने मेन चार्ज को चेंज करें, उसका सिनेरियो जो है वो चेंज करें। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये समझ में आई होगी ये चीज़ें, electric field, electricfieldintensity, सारी चीज़ आपको क्लियर हो जानी चाहिए। इसके बाद एक तरीके से हम लोग इसकी एप्लीकेशन ही करेंगे। सो फ्रेंड्स आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित रही हो। अब तक ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद भी आपका कोई दिक्कत आती है, कोई क्वेरी आती है या फिर उनसे कोई गलती हो जाती है तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए पूछिए। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you in the next one.